नमस्कार, welcome to nursingSmart. Nursing smart के YouTube channel पर एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के छोटे से वीडियो में डिस्कस करेंगे Rajiv Gandhi super speciality hospital, जो कि government of NCT of Delhi के अंडर में एक ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट है। ये दिल्ली में ताहिरपुर में है और यहाँ पर CoViD - 19 management के लिए ए, Nursing Officer की Recruitment के लिए नोटिफिकेशन है। ये दोस्तों ये ऑफिस का ऑर्डर है। इस हॉस्पिटल में Nursing Officer की पोस्ट के लिए इंटरव्यू कंडक्ट किए जाने हैं। तो ये जो ऑफिस ऑर्डर है यस्टरडे कल की डेट का है, क्या कह रहा है ऑर्डर? CoViD - 19 पेशेंट्स की नंबर इंक्रीज होने की वजह से एक 300 बेड का आईसीयू तैयार किया जा रहा है और इसके लिए इंटरव्यूज कंडक्ट किए जाएंगे Nursing Officer की पोस्ट और इसके अलावा भी काफ़ी पोस्ट के लिए, जो कि डेली बेसिस पर होंगे। मतलब इसमें बेसिक प्लस डीए नहीं मिलेगा, डेली बेसिस है। शिफ्ट ड्यूटीज़ के हिसाब से जो भी रिम्यूनरेशन है government of NCT of Delhi का, हम डिस्कस करेंगे यहीं पर ही कि वो डेली रिम्यूनरेशन, डेली बेसिस पर रिम्यूनरेशन क्या है। एपिडेमिक के चलने तक ये आपका अपॉइंटमेंट कंटिन्यू रहेगा, मीन्स मिनिमम 6 मंथ्स तो श्योर है। एप्लीकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब्ड प्रोफॉर्मा में आपको एमएस ऑफिस में जमा करानी है और आपको इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा। इंटरव्यू के लिए आपको हॉस्पिटल की वेबसाइट पे या फ़ोन नंबर से या फिर ईमेल के द्वारा सूचित कर दिया जाएगा। ऑर्डर में क्लियर कट लिखा है कि ये पोस्ट जो है, ये Recruitment जो है वो केवल CoViD - 19 के management के लिए है। एक्सटेंशन CoViD - 19 के management के हिसाब से ही दी जाएगी और जो भी government of NCT of Delhi के ऑर्डर आएंगे CoViD - 19 से रिलेटेड उसके हिसाब से एक्सटेंशन मिलेगी। अदरवाइज ये ड्यू टाइम में जो आपका एग्रीमेंट जो है वो ख़त्म हो जाएगा, लेकिन ये मिनिमम 6 मंथ्स तो 100% चलना ही चलना है। अब चलिए डिस्कस करते हैं कि आपका रिम्यूनरेशन क्या रहेगा। अब कुछ बच्चे सबसे पहले क्वेश्चन उठा देंगे कि सर ये 17/12/2021 का ऑर्डर है। जी ऐसा नहीं है, ये रिन्यूअल का ऑर्डर था। जो कैंडिडेट्स पहले से वहां पर काम कर रहे हैं Nursing Officer की पोस्ट के लिए और अदर पोस्ट के लिए, उनकी एक्सटेंशन का ये ऑर्डर है और उनको एक्सटेंशन दी गई थी 31 मार्च 2022 तक की, उसके लिए ऑर्डर था, पहले का लास्ट का ऑर्डर था और उसी के हिसाब से आपको अभी भी क्या रिम्यूनरेशन जो है वो मिलने वाला है। आप यहाँ पर देख सकते हैं सीरीज नंबर 6 पर आप Nursing Officer की पोस्ट के लिए पर डे पर शिफ्ट जो ऑनोरियम है आपको टू थाउजेंड रुपीज़ पर, पर डे का मिलेगा और मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है वो बीएससी नर्सिंग या फिर जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी होना चाहिए। एप्लीकेशन के लिए कुछ टर्म्स कंडीशंस देख लेते हैं। Rajiv Gandhi Super Speciality Hospital में ये जो पोस्ट हैं वो प्योरली कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर हैं। ये एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो बहुत ही ठीक से आपको भरना है। आप हैंड रिटन भर सकते हैं, आप इसको नए सिरे से टाइप भी कर सकते हैं और साइन करना है और हर एक पेज को आपको फिर इसका पीडीएफ फॉर्मेट तैयार करना है और वो ईमेल के द्वारा आपको इनको भेजना होगा। ईमेल एड्रेस आप इनका देख सकते हैं, ये M S R G S S H official at the rate Gmail dot com है। आप इस दिए गए ईमेल एड्रेस पर अपनी एप्लीकेशन फॉर्म भेज सकते हैं।
आपको इसके अलावा और थोड़ी दो तीन चीज़ें आपको बहुत ही ध्यान रखनी होंगी कि आप जो फॉर्म भरने जा रहे हैं वो पढ़ने लायक होना चाहिए। आपका नाम समझ में नहीं आ रहा, आपकी डिटेल समझ में नहीं आ रही, फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसके लिए क्या करना होता है, इसीलिए आपको फॉर्म को हमेशा कैपिटल लेटर्स में फिल करना होता है। इसके लास्ट में एक अंडरटेकिंग दी हुई है, इसको भी आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में भेजना ही भेजना है। इसके अलावा आपको एप्लीकेशन फॉर्म का हर एक पेज, आप सोचेंगे कि भाई हर एक पेज पर तो साइन के लिए यहाँ पर नहीं लिख रखा, देखिए जैसे यहाँ पर है, इस पेज पर तो साइन के लिए नहीं बोल रखा, लेकिन आपको हर एक पेज जो है वो आपको सेल्फ अटेस्ट करना है, मीन्स साइन करना है। एप्लीके दोस्तों सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है एप्लीकेशन भेजने की, अदरवाइज इसके ग्राउंड पर आपकी एप्लीकेशन जो है वो कैंसिल कर दी जाएगी, रिजेक्ट कर दी जाएगी। आपको अपने एप्लीकेशन फॉर्म का हर एक पेज जो है वो साइन करना है। अब दूसरी बात, ये एप्लीकेशन फॉर्म यहीं से शुरू हो जा रहा है, इसका मतलब आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को प्रीफरेबली नए सिरे से दोस्तों आप टाइप करवा लीजिएगा, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। आप ऐसा का ऐसा भेज देंगे तो भी कोई इशू नहीं है, ये टेढ़ा मेढ़ा है क्योंकि स्कैन कॉपी है, ये एक तरीके से ठीक से नहीं रखी हुई, तो आप इसको नए सिरे से टाइप करवा करके फिर अपनी डिटेल्स भर करके इनकी पिक्स लेकर के उनका पीडीएफ बनाइएगा और फिर आपको इनको अपलोड करना है दिए गए ईमेल एड्रेस पर। और सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो हमने आपसे साथ में डिस्कस कर ली है कि हर एक पेज जो है वो एप्लीकेशन फॉर्म का साइन होना चाहिए आपके द्वारा। और दोस्तों हमने बार बार आप लोगों से साइन करने का और सेल्फ अटेस्ट करने का तरीका जो है बार बार डिस्कस किया है, ये किस तरीके से साइन होना चाहिए वो आपको अपने साइन करके सिग्नेचर करके और उसके नीचे हमेशा डेट डाल देनी होती है इस तरीके से, और उसके बाद में आपको अपना नाम यहाँ पर नीचे लिख देना है, कैपिटल लेटर्स में आपको अपना नाम लिख देना होता है। एप्लीकेशन फॉर्म में ओवर राइटिंग नहीं होनी चाहिए, ऐसी कोई दिक्कत होगी तो नया फॉर्म भर दीजिए। इसके साथ में ईमेल में ईमेल पर आपको सर्ट, अपने सर्टिफिकेट्स की सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज भी भेजनी है, उनका भी आपको पीडीएफ फॉर्मेट तैयार करके भेजना है। ऐसा नहीं कि कहीं आपने पिक्स ले ली और फिर उनको अपलोड कर दिया और पंद्रह बीस डॉक्यूमेंट्स आपके हो गए, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। क्लियर कट लिखा है इन्होंने, डॉक्यूमेंट्स अगर अदर फॉर्मेट्स में जैसे जेपीजी फाइल, पीएनजी फाइल अगर आपने अटैच कर दी यहाँ पर और वो एक्सेप्ट नहीं की जाएगी और वो तो सिरे से रिजेक्ट कर दिया जाएगा दोस्तों। सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स आपने अटैच नहीं किए तो रिजेक्ट कर दिया जाएगा फॉर्म। हर एक कॉलम जो है आपका कंप्लीट होना चाहिए, जो आप पर अप्लाई नहीं होता वो भी कंप्लीट होना चाहिए। कैसे? जो चीज़ आप पर लागू नहीं होती वो आपको लिखना है नॉट एप्लीकेबल या नॉट अवेलेबल, ये लिखना है दोस्तों टेढ़ा करके ना, आपको इसको पेन से लिखना है और ये कि नॉट एप्लीकेबल या नॉट अवेलेबल. जैसे आपको पूछा कि भी एक्सपीरियंस है क्या, अगर आपको एक्सपीरियंस नहीं है तो आपको छोड़ना नहीं है उसको खाली, आपको उसके अंदर लिखना है नॉट एप्लीकेबल और नॉट अवेलेबल.
किसी भी कॉलम को आपको खाली नहीं छोड़ना है। ये आपका दोस्तों तीन पेज का यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एप्लीकेशन फॉर्म, ये आपको ठीक से फिल करना है। और ये लास्ट में आपको दे रखी है एक अंडरटेकिंग जो आपको साइन करनी होगी। यहाँ पर, यहाँ पर लास्ट में आपको साइन करके यहाँ पर नीचे आपको नाम भरना होगा, यहाँ पर प्लेस डेट, इस तरीके से आप लोग रोज़ आजकल फॉर्म भरते हैं तो आपको आइडिया है दोस्तों इन चीज़ों का, कोई इश्यू नहीं है। अब बच्चे क्वेश्चन करेंगे सर कितनी पोस्टें हैं, तो दोस्तों पोस्ट नंबर ऑफ पोस्ट इन्होंने नहीं दे रखी, इनको भी नहीं पता, लेकिन हम आपको बता देते हैं कितनी पोस्ट रहेंगी। मिनिमम ढाई सौ से तीन सौ पोस्ट हैं दोस्तों, मिनिमम 250 टू 300 पोस्ट जो हैं उनके लिए इंटरव्यूज कंडक्ट किए जाएंगे। आपसे पहले एप्लीकेशन फॉर्म मांगा गया है, इसके बाद में आपको बुलाया जाएगा और इंटरव्यूज कंडक्ट किए जाएंगे। हालांकि हम किसी आपके किसी कमेंट से अननेसेसरी इरिटेट नहीं होते हैं, लेकिन हम आपको एक, एक साथ में पहले ही बता देते हैं नंबर ऑफ पोस्ट जो है इन्होंने डिक्लेयर नहीं की है और हम भी आपको कोई एग्जैक्ट नंबर नहीं बता पा रहे हैं, लेकिन हमारे पास में जो सूचना है आपको बता देते हैं कि ढाई सौ से तीन सौ नर्सिंग ऑफिसर्स की पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट किया जाएगा, इसके लिए वॉक इन इंटरव्यू रखा जाएगा Rajiv Gandhi super speciality hospital में। तो दोस्तों आपको एक बार फिर से बता दें कि Rajiv Gandhi super speciality hospital जो Government of NCT of Delhi का एक ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट है, वहां पर Nursing Officer की पोस्ट के लिए वॉक इन इंटरव्यू कंडक्ट किया जा रहा है। वॉक इन इंटरव्यू तो नहीं कहलाता क्योंकि आपसे एप्लीकेशन फॉर्म पहले ही इनवाइट कर लिए गए हैं, इसलिए आपको गिवन डेट पर बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए और उसी दिन इंटरव्यू आपके होंगे दोस्तों। दूसरी सबसे बड़ी बात, नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो श्योर नहीं है, नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो डिक्लेयर्ड नहीं है, लेकिन ढाई सौ से तीन सौ पोस्ट जो है श्योर रहेंगी इसके अंदर। टेन्योर जो है मिनिमम सिक्स मंथ्स का रहने वाला है CoViD - 19 के मैनेजमेंट के लिए। फिर आगे भी वहाँ पर काम रहता है तो आपको एक्सटेंशन ईजिली मिल जाएगी। और अदर इंस्टीट्यूट्स ले लीजिए दोस्तों, जैसे कि रेलवे है, वहाँ पर आपको ऑल सडन आपका टेन्योर खत्म होते ही आपका कॉन्ट्रैक्ट जो है टर्मिनेट कर दिया जाता है, जबकि ऐसा यहाँ पर नहीं होने वाला है। आपको इस तरीके से ऑल सडन कभी भी टर्मिनेट नहीं किया जाएगा। दिल्ली गवर्नमेंट में ये किसी भी इंस्टीट्यूट में और जहाँ पर CoViD - 19 management के लिए जिनको रखा गया था वो अभी भी लगभग कंटिन्यू कर रहे हैं। Thank you, आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ।
Thank you, thanks a lot for watching video.